तो प्रॉब्लम आने के बाद में पति ने सुखी धन्नो को बेच दिया था। ये कैसे हो सकता है भाई, पति के प्रॉब्लम में पति सॉल्व करे? हाँ, वो दरिंदा कुत्ता पति नाक रगड़े, घिसे, गिड़गिड़ाए, दूसरों के जो भी उसको करना है वो करे भाई। उस दरिंदे कुत्ते पति की वो प्रॉब्लम है ना। पति पत्नी को साथ होकर चलो घर में कुछ प्रॉब्लम आ गई, किसी चीज को बेच दिया, ये ये हिम्मत कैसे हो गई भाई पति की? तो फिर पति बाद में फिर वो सुखी को उसकी वो धन्नो जो भी बाइक है वो ला करके दे देता है। प्रॉब्लम है, धंधा नहीं चल रहा, नौकरी में प्रॉब्लम है, वो वो दरिंदे कुत्ते पति का प्रॉब्लम है। धन्नो अभी के अभी वापस चाहिए, बुलेट, हाँ एकदम तीन साढ़े तीन लाख की बाइक ऐसे घर के सामने चाहिए। और पति लेटर लिख करके देता है कि ये लो बाइक और गोविंदा की तरह मस्त से रस्तों पर घूमो। हाँ, और उसके बाद में फिर सुखी खुशी हो जाती है, वाह। और सुखी फिर वापस आ जाती है अपने पति के पास में, वाह। बहुत मतलब एक्सेप्शनल भाई, एक्सेप्शनल, इतनी बुद्धि, इतनी, आ हा हा हा, वाह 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 <laughs> भाई, मतलब इतना अंदर से ऐसा इतना खुशी हो रही है मुझे इस फिल्म की कहानी सुनकर, देखकर, वाह वाह। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों सबसे पहले तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और जो नए मित्र वीडियो देख रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। तो दोस्तों कल 22 सितंबर को द ग्रेट इंडियन फैमिली इस महावाहियात फिल्म के साथ में सुखी, ये एक और बॉलीवुड की फिल्म थिएटर में रिलीज हुई है। दो घंटे और बाई दो घंटे और बीस मिनट का ये एक टॉर्चर था, सीरियसली। मतलब सुखी ये फिल्म देखने के बाद में मेरे मन में वीरे दी वेडिंग और Four More Shots Please के जो मेकर्स हैं ना, उनके प्रति सम्मान बढ़ गया है। मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रहा। आपको लगेगा यार वीरे दी वेडिंग और Four More Shots Please इतनी टॉक्सिक वोक लाइफस्टाइल उसमें प्रमोट की है कि इवन वोक्स और लिबरल्स भी उसको डिफेंड नहीं कर पा रहे। <laughs> तो वो उन, उन उसके मेकर्स के प्रति सम्मान बढ़ गया। हाँ सीरियसली, हाँ, वीरे दी वेडिंग और Four More Shots Please जैसे जो एक टॉक्सिक वोक कंटेंट होता है ना, उनके मेकर्स के प्रति भी मेरे मन में सम्मान बढ़ गया सुखी देखने के बाद। क्यों? क्योंकि वो यानी वीरे दी वेडिंग और Four More Shots Please Shots Please जैसे कंटेंट के जो मेकर्स होते हैं ना, वो कम से कम जो बात, जिस लाइफस्टाइल को वो प्रमोट करना चाहते हैं, जो बात वो कहना चाहते हैं ना, वो छाती ठोक कर सबके सामने वो कह तो रहे हैं कम से कम। पर सुखी सुखी के मेकर्स प्रमोट तो वही करना चाहते हैं, उसी प्रकार का टॉक्सिक वोक लाइफस्टाइल ही इनको प्रमोट करनी है, पर सामने इन्होंने मुखौटा ओढ़ करके रखा है लोगों को मैनिपुलेट करने के लिए, उनको इमोशनल ब्लैकमेल करने के लिए। किस प्रकार का मुखौटा? जैसे कि हमें घर के बुजुर्गों की बड़ी चिंता है, एक दादाजी का कैरेक्टर सामने दिखाया है और उसके आड़ में फिर इमोशनल ब्लैकमेल करने का प्रयास किया है ताकि दर्शकों को एकदम हम उन कैरेक्टर से हेट ना करें। थोड़ा सा ऐसा इमोशनल ब्लैकमेल करके फिर उन्होंने ऐसा सामने मुखौटा ओढ़कर बाकी सारा जो भी टॉक्सिक वोक कचरा होता है वो उन्होंने परोसा है हमारे सामने। ये है सुखी फिल्म। अब कहानी की अगर मैं बात करूँ तो चार महिला मित्र है, पता नहीं ये चार महिला मित्र ही क्यों होते हैं इनके हर <laughs> इस प्रकार के टॉक्सिक या सूडो फेमिनिस्ट वोक कंटेंट में हमेशा ऐसे चार महिला मित्र ही क्यों होते हैं पता नहीं। तो यहाँ पर भी आ, चार फ्रेंड्स है ये, एक तो है Sukhee, उसके बाद में एक, मैं नाम नहीं बता रहा पर कैसे कैसे वो चार कैरेक्टर्स दिखाए वो मैं आपको बता रहा हूँ। पहला तो Sukhee है, उसके बारे में आगे बताऊंगा वो क्या है। दूसरी महिला जो मित्र है उसकी राजस्थान के एक बहुत बड़े राजघराने में उसका विवाह हुआ है और वहाँ पर जो सास है उसकी वो बच्चे के बारे में पूछ रही होती कि भाई बेटा बेटी कब होंगे तुम्हें, पर काफ़ी लंबा समय हो गया है विवाह होकर के, पर अभी भी उसे कोई संतान नहीं हुई है और इस कारण से वो अपनी सास से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट है, परेशान है। इसके बाद में तीसरी जो फ्रेंड है इस ग्रुप की, वो जिस ऑफिस में काम करती है वहाँ का बड़ा ही घिनौना पेट्रियार्कल ऐसा वातावरण है। जो बॉस है वो नारी विरोधी मानसिकता का है, इस कारण से वो उसे प्रमोट नहीं कर रहा, प्रमोशन नहीं दे रहा, इस प्रकार की बातें बताई है। अभी ये इस पर काफ़ी चर्चा की जा सकती है, इस पर कई सारे वीडियोस भी आपको सोशल मीडिया पर देखने को मिल जाएंगे कि आजकल जो जॉब्स में प्रेफरेंस किन्हें दिया जा रहा है, प्रमोशंस वगैरह, इसमें किन्हें ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, पुरुष हो या स्त्री हो इनमें से। <clears throat> तो ये चर्चा कभी अन्य समय कर लेंगे, पर ऐसा दिखाया है उन्होंने। इसके बाद चौथी जो फ्रेंड है वो one night stand, multiple partners वगैरह इस प्रकार का उसकी लाइफस्टाइल रही है। अमीर है काफ़ी, एक लग्जरियस कार भी उसकी दिखाई है, कौन सी थी मुझे पता नहीं, पर थार जैसी दिख रही थी, पर वो उससे महंगा ही कोई था, पता नहीं कौन सा मॉडल था। तो वो वही one night stand, multiple partners वगैरह ऐसी उसकी लाइफस्टाइल है। अभी हाल ही का जो पार्टनर है उसके उसने उसका दिल दुखाया हुआ है और वो अभी गर्भवती है। और वो फिल्म के एंडिंग में कहती है कि भाई मैं तो अब सिंगल मॉम बन के रहने वाली हूँ, दुनिया चाहे समाज को चाहे जो कुछ कहना है कहे। तो ये चार मित्र हैं। अब Sukhee के बारे में बात करना रह गया था, तो Sukhee और ये इनका जो ग्रुप है ये कॉलेज में बड़ा मज़े से रहते थे और मज़ा मतलब केवल ऐसा हंसते खेलते और मजाक मस्ती करते थे ऐसा नहीं, एक जो एक वो को मज़ा जिस जिसको हम कहा जा सकता है ना, इस प्रकार के उनका माइंडसेट था कॉलेज के समय। प्रॉम नाइट वगैरह मनाते थे। हालांकि इतने पुराने समय नब्बे के दशक में प्रॉम नाइट वगैरह भारत में भाई मैं होता होगा भाई कुछ ऐसे एलिट्स के बीच <laughs> वगैरह, कुछ एलिट स्कूल में, पता नहीं मुझे, मैंने तो कभी सुना भी नहीं था। मैंने पहली बार ये प्रॉम नाइट वगैरह <clears throat> शायद नेटफ्लिक्स पर ही कोई सीरीज़ मैंने देखी थी, उस समय मुझे पहली बार पता चला कि भाई ऐसी कोई चिड़िया का नाम होता है ऐसा <laughs> प्रॉम नाइट वगैरह। तो ये उस समय नब्बे के दशक में इस प्रकार का प्रॉम नाइट वगैरह मनाते थे। और इनके जीवन के दो मूलभूत सिद्धांत थे। ये जो चार, ये जो महिलाओं, लड़कियों का ग्रुप है ना, इनके चार, दो मूलभूत सिद्धांत थे। सबसे पहला तो ट्रिपल बी, बेधड़क, बेशरम और बेपरवाह, ट्रिपल बी, ये इनका पहला सिद्धांत है जीवन जीने का। और दूसरा सिद्धांत है कच्चे बच्चे और बनियान नहीं बनेंगे हमारी पहचान।
वाह, मतलब गृहिणी नहीं हम बनेंगे। गृहिणी होना तो सबसे घिनौनी सड़ी हुई चीज़ होती है। ये मतलब हमेशा कोई भी आप फेमिनिस्ट फिल्म कंटेंट उठाकर देख लीजिए, गृहिणियाँ कैसे सबसे इस विश्व का सबसे घिनौना क्रीचर, मतलब जैसे गृहिणी होना हो, इस प्रकार से वो हमेशा प्रस्तुत करते हैं गृहिणियों को। ये शायद नारी सम्मान होता होगा फेमिनिस्टों के अनुसार, पता नहीं। तो ये आ, उनका ये दो मूलभूत सिद्धांत थे। अब Sukhee का तो हो गया है विवाह, तो वो अभी गृहिणी ही है Sukhee, और उसका पति दरिंदा है। अब स्वाभाविक सी बात है, कोई भी फेमिनिस्ट कंटेंट दरिंदा पति, हालांकि यहाँ पर ये जो दरिंदा पति है उसको थोड़ा सा अलग प्रकार से दिखाया है, धीरे धीरे आगे हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे ही। तो उसका जो पति है वो दरिंदा है, पत्नी की बिल्कुल भी वो केयर नहीं करता। केयर नहीं करता मतलब फिल्म के मेकर्स के अनुसार वो जैसा चाहते हैं वैसा केयर नहीं करता, बाकी वो केयर तो करता है। वो अपनी बेटी, अपनी पत्नी और घर में जो पिताजी थे उनको और अच्छा जीवन वो देना चाहता है, उनके लिए वो परिश्रम पर परिश्रम कर रहा है, इसके उसके आगे नाक रगड़ रहा है, मक्खन लगा रहा है, अपना आत्मसम्मान पैरों तले रौंद कर सबके आगे गिड़गिड़ा रहा है। उसको एक कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होता है, कंबल का उनका बिजनेस है और रेलवे कॉन्ट्रैक्ट अगर उसको मिल जाएगा, शायद गवर्नमेंट से कुछ रेलवे कॉन्ट्रैक्ट में वो कंबल देना चाहता है, तो उससे काफ़ी सारे उसके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाले हैं और वो और अच्छा जीवन अपनी पत्नी को, अपनी बेटी को, अपने पिता को देने वाला है। बड़े घर में वो रहने के लिए जा सकते हैं। इसके लिए वो दिन रात परिश्रम कर रहा है, दूसरों की गालियों पर गालियां खा रहा है। आ, तो ये पति है, पर वो वो केयर थोड़ी ना होती है भाई। केयर क्या होती है पता है कि पति बर्थडे और एनिवर्सरी याद नहीं रखता, और इस कारण से Sukhee का कैरेक्टर आगे जा कर के पति को छोड़ने का निर्णय लेती है, क्योंकि उसको कॉलेज के समय का एक लड़का जो अभी बड़ा हैंडसम हो गया है वो उसको I love you कह देता है उस रीयूनियन में, जिस आगे बताऊंगा रीयूनियन। तो इस कारण से वो पति को छोड़ने का निर्णय लेती है। तो पति कहता है कि ठीक है तुम गृहिणी हो, पर मैं भी तो परिश्रम करता हूँ, काम करता हूँ बाहर इतना, तो Sukhee क्या इसके उत्तर में क्या कहती पता है, तुम्हें तो बर्थडे और एनिवर्सरी भी याद नहीं रहती। और इस कारण से वो अपने कॉलेज के एक फ्रेंड के साथ अभी रहने का मतलब उसका वो जब उसे I love you कहता है तो एक प्रकार से वो उसको एक्सेप्ट करती है, पति को छोड़ने का कुल मिलाकर वो निर्णय लेती है। वो जाती नहीं जाती वो मैं पूरा आगे आपको बताऊंगा। तो ये Sukhee का कैरेक्टर है। और ये जो कुछ भी टॉक्सिक वोक लाइफस्टाइल वो प्रमोट करने वाले हैं, इसको वो थोड़ा सा एक थोड़ा इमोशनल ब्लैकमेल करने के लिए मैंने जैसा कि पहले कहा दादाजी का कैरेक्टर उन्होंने ऐड या ऐड किया है। उनका भी नाम सुखप्रीत है, वो शरीर पूर्ण जर्जर हो चुका है उनका, उठते बैठते भी ठीक से उनसे नहीं बनता। तो दादाजी Sukhee से यानी अपनी बहू से बड़ा उन उसका सम्मान करते हैं, उसको उसका ध्यान देते हैं, उससे प्रेम करते हैं। तो और Sukhee भी अपने दादाजी की बड़ी केयर करती है। ये थोड़ा सा एक इमोशनल टच उन्होंने साथ में दिया है। <clears throat> पर जो पति या बेटी है वो अपनी माँ की केयर नहीं कर रहे। अब देखिए, मातृत्व का सम्मान जहाँ तक बात है ना, इंग्लिश इंग्लिश में भी उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से इस बात को दिखाया है कि जो बच्ची है या जो पति है वो अपनी पत्नी की केयर नहीं कर पा रहे, माँ और पत्नी की वो केयर नहीं कर पा रहे, तो वहाँ पर मातृत्व का सम्मान उसको मैं सही मायने में कहूँगा इंग्लिश इंग्लिश फिल्म को। उसको मैं कोई टॉक्सिक वोक लाइफस्टाइल को प्रमोट करने वाला नहीं कहूँगा, हालांकि उस पर भी लोग अपने अपने अलग विचार रख सकते हैं, पर कुल मिलाकर वो एक काफ़ी सेंसिबल फिल्म थी काफ़ी हद तक इंग्लिश इंग्लिश को मैं कहूँगा। पर यहाँ पर तो इनका पूरा उद्देश्य ही मतलब आ, क्या कहूँ <laughs> तो ये थोड़ा दादाजी का कैरेक्टर उन्होंने इमोशनल इमोशन के लिए ऐड किया है। अब इस बीच में Sukhee को सोशल मीडिया से पता चलता है कि उनकी 1997 की जो बैच थी उसकी रीयूनियन पार्टी रखी गई है। तो Sukhee तो तुरंत जाने का सोचती है कि क्योंकि वो अपने लाइफ से फ्रस्ट्रेट हो चुकी है गृहिणी के जीवन से, और वो अभी थोड़ा इनसे अलग हटना चाहती है। अलग हटना चाहती है तो मैंने सभ्य भाषा में कहा, फिल्म के ही शब्दों का अगर मैं उपयोग करूं, जो इनकी चार महिला मित्रों का जो ग्रुप है वो जिस प्रकार के शब्द इस रीयूनियन पार्टी के लिए उपयोग कर रहे हैं वो मैं आपको बताऊं तो काफ़ी भरी पड़ी है और अभी उसको खाली होना है, या हवस की आग मिटाना, हवस ये शब्द उपयोग करते हैं यही महिला मित्र। और जो इस रीयूनियन पार्टी के लिए उन्होंने अपना ग्रुप बनाया हुआ है सोशल मीडिया पर, उसको उन्होंने कुतियों का रीयूनियन ये नाम दिया है। और हवस की आग मिटाना है, काफ़ी भरे पड़े हैं, खाली होना है, ये उनके ही महिला मित्रों के बीच के मैं शब्द आपको बता रहा हूँ। तो फिर Sukhee तो जाना चाहती है, काफ़ी भरी पड़ी है वो गृहिणी का जीवन जी कर। तो दादाजी को बताती, दादाजी कहते कि हाँ बिल्कुल तुमको तो बिल्कुल जाना चाहिए। पर इस बीच में दादाजी की मृत्यु हो जाती है और उन्होंने जाने से पहले Sukhee के लिए टिकट बुक करके रखे थे। ये एक और इमोशन उन्होंने एक इमोशनल कार्ड इसमें डाल दिया कि भाई दादाजी चाहते थे उनकी मृत्यु हो गई जैसे उनकी अभी आखिरी इच्छा हो। तो Sukhee अपने पति को बताए बगैर फिर घर से निकल जाती है। पति इधर परेशान, वो अपनी बेटी को खाना पकाना, जो भी घर, जो बाहर भी उसका दिन भर का जॉब है, काम है, बिजनेस है कंबल का, वो भी संभालना है, सब कुछ वो कर रहा है। फिर घर में आकर के वो अपना घर भी संभाल रहा है, खाना वगैरह देना, जो भी अपनी बेटी का वो ध्यान रख रहा है। पर उसकी मेहनत, उसका परिश्रम, वो सब बातें, भाई वो घिनौना मर्द है, हर मर्द तो कुत्ता होता है, तो उसकी वो बातें कोई मायने नहीं रखती है। तो Sukhee का कैरेक्टर वो भरी पड़ी थी, तो अभी वो गई है दिल्ली में, तो वहाँ पर उसको लेने के लिए आती है वो उसकी अमीर मित्र, वन नाइट स्टैंड वगैरह, जो एक बहुत लग्जरियस कार है उसके पास में, वो लेने के लिए आती है, जो सिंगल मॉम आगे बनने का निर्णय लेती है, तो वो और उसे लेने के लिए आती है, जाती है, अपने सभी मित्र वो मिलते हैं चारों के चारों। और रीयूनियन पार्टी में जाने से पहले Sukhee का कैरेक्टर ट्रेडिशनल कपड़े पहनता है। तो इसे देख करके बाकी जो उसकी तीन फ्रेंड्स है वो ऐसे नाक मुंह सिकोड़ लेती है जैसे कि उन्होंने बहुत ज़्यादा घिनौनी सड़ी हुई कोई थर्ड क्लास, बहुत ही दुनिया की सबसे गंदी चीज़ उन्होंने जैसे देख ली हो ट्रेडिशनल कपड़े, इस प्रकार से वो नाक मुंह सिकोड़ लेते हैं, हाँ ठीक है ठीक, इस प्रकार का वो नाक मुँह करते हैं।
हाँ, ट्रेडिशनल कपड़ों के बारे में तो आप कुछ भी आलोचना कर सकते हैं, उसको कितना भी गंदा बोल सकते हैं। हाँ, आप वेस्टर्न कपड़ों की अगर आलोचना करते हैं ना तो आप घिनौने, मिसोजिनिस्ट, दरिंदे, पेट्रियार्कल वगैरह ये हो जाते हैं। तो चलिए, तो इसके बाद में फिर Sukhee वेस्टर्न कपड़े पहनती है और वहाँ पर वो जो बाकी फ्रेंड है वो यही वो शब्द प्रयोग करते हैं कि भाई अब आ, पार्टी में जा रहे हैं हवस की आग मिटाने, या हवस ऐसा शब्द वो कुछ उपयोग करते हैं, वो पर्टिकुलर डायलॉग में लिखना भूल गया, पर वो ऐसा कुछ शब्द प्रयोग करते हैं और वो लड़कों को ताड़ने के लिए वो जा रहे हैं, वहाँ पर जितने भी लड़के वगैरह आए हुए हैं वगैरह वगैरह। तो वहाँ पर जाने के बाद में बाकी लड़के तो काफ़ी उनकी आयु बढ़ गई है, किसी के बाल झड़ गए हैं, इस प्रकार के दिखते हैं। पर एक लड़का Amit Sadh का कैरेक्टर विक्रम उसका नाम है, जिसे कॉलेज में ये चमगादड़ चमगादड़ कहते थे क्योंकि उस वो बड़ा चश्मा वगैरह पहनता था और Sukhee से वो कॉलेज के समय से प्रेम करता है। तो वो चमगादड़ अभी काफ़ी हैंडसम हो गया है Amit Sadh का कैरेक्टर, और Sukhee उसको देखकर ही लार टपकाने लगती, मतलब वो लट्टू हो जाती है उसके देखकर ही, वो आकर्षित हो जाती है और Amit Sadh तो उससे प्रेम करता ही है। आगे जाकर के फिर ये जो Amit Sadh का कैरेक्टर है वो उसको I love you भी कहता है और Sukhee वहाँ पर उसको ना भी नहीं कहती, वो वैसे भी उसके प्रति फिजिकली अट्रैक्टेड ही उसको दिखाया है। हालांकि उन दोनों को शारीरिक संबंध बनाते हुए या किस करते हुए नहीं दिखाया, क्योंकि फिर जो कुछ भी उनको बाकी वोक एजेंडा प्रमोट करना था वो फिर सफल नहीं हो पाता ना, उस कैरेक्टर से आप तुरंत दर्शक टूट जाते, तो वो उन्होंने नहीं करते हुए दिखाया, बस ऐसा आकर्षण उन दोनों के बीच में उन्होंने दिखाया है। पर जब वो Amit Sadh उसे I love you कहता है तो उसके बाद में Sukhee भी अपने पति को छोड़ने का निर्णय ले लेती है। और जो मैंने शुरुआत में आपको बताया, पति के साथ वो कहती कि नहीं यार अब बस हो गया, मैं नहीं रहना चाहता वगैरह वगैरह, तो तुम तो मेरी काम की कदर ही नहीं करते, पति को वो कहती है। तो पति कहता है कि मैं भी तो बाहर जॉब करता हूँ, इतना परिश्रम करता हूँ, और मैंने कौन सा बीच में कुछ छुट्टी लेकर के मैं बाहर भर गया था और खाली होने के लिए मुझे कहाँ जाना है, ये मैंने कब किया, मैं तो दिन रात अपने घर के लिए परिश्रम कर रहा हूँ। तो इस पर Sukhee उसको आर्ग्यूमेंट देती है कि तुमको बर्थडे और एनिवर्सरी याद नहीं रहते, तो ये शायद जस्टिफिकेशन होगा पति को छोड़ने का। एक दो जस्टिफिकेशन और उन्होंने दिए हैं फिल्म में, जैसे कि फिल्म की शुरुआत में पति अपनी Sukhee से कहता है कि 20 साल हो गए विवाह को, पर अभी तक मुझे क्या खाना पसंद है तुम्हें नहीं पता, इस प्रकार की बात वो Sukhee से करता है, जो कि स्वाभाविक सी बात है, बिल्कुल गलत ही है। पत्नी का अपने सम्मान करना, केयर करना, ये हर पति का कर्तव्य है। पर फिल्म का उद्देश्य वो नहीं था कि मातृत्व का सम्मान करना। जैसे कि आपने गुल्लक अगर देखी होगी तो उसमें देखिए माँ का जो परिश्रम है, उसका जो बलिदान है, त्याग है, तपस्या है परिवार के लिए, उसको सही मायने में उसकी कद्र करना, सब घर के बेटे हो या पति हो, वो अपनी माँ की हेल्प कर रहे हैं, उसकी केयर कर रहे हैं, वो होता है सम्मान। यहाँ पर उनको वो सम्मान, ये ये मातृत्व का सम्मान नहीं करना था उनको, तो भाई वो वोक लाइफस्टाइल उनको प्रमोट करनी है।
तो बर्थडे एनिवर्सरी याद नहीं रहना, उसके बाद में खाना क्या पसंद है याद नहीं, ये एक वो बात कहता है। और एक और उन्होंने जस्टिफिकेशन दिया है Sukhee के छोड़ने के पीछे कि जो रेलवे कॉन्ट्रैक्ट उसको चाहिए होता है पति को, तो वो Sukhee से कहता है कि यार जो जिनके थ्रू ये रेलवे कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है ना, उनकी पत्नी को एक कॉन्टेस्ट तुम जितवा दो, आ, शायद उसके हाथ में होंगे कुछ कंट्रोल्स वगैरह, तो तुम वो ध्यान रख लो यार, मुझे कैसे भी करके कॉन्ट्रैक्ट मिल जाएगा तो अपना बढ़िया हो जाएगा। तो वो अपना जीवन जीने का फॉर्मूला Sukhee उस जो भी वो ऑफिसर थे उनकी पत्नी को बता देती है। कौन सा फॉर्मूला? ट्रिपल बी, बेधड़क, बेशरम, बेपरवाह। और फिर उन ऑफिसर की पत्नी को तो एकदम जोश आ जाता है और उसको कुछ वो कुछ बॉक्सिंग या कुछ वो जो भी कुश्ती वगैरह उसको आती थी, तो अपने पति को तो उठाकर पटक देती है स्टेज पर बुलाकर। <laughs> तो बात और ज़्यादा बिगड़ जाती है। तो जो पति है वहाँ पर Sukhee के ऊपर चिल्लाता है कि यार तुम हर बात बिगाड़ देती हो मेरी, इस प्रकार के उसको गुस्सा आता है और वो चिल्ला देता है वहाँ पर। तो अब इन सब बातों के ये जो तीन चार उन्होंने जस्टिफिकेशन दी है, बर्थडे एनिवर्सरी याद नहीं रहती या खाना कौन सा पसंद है ये वो कहता है, तो इन सब बातों के कारण अभी Sukhee अपने पति को छोड़ना चाहती है, बेटी को भी छोड़ना चाहती है। बेटी भी उसको बुला रही है, बार बार रो रही है, मैं तुमसे बात नहीं करूंगी, मैं परेशान हूँ, पर बेटी की भी उसको केयर नहीं। भाई फेमिनिस्ट बेटी क्या होता है ये, अपने इन, अपने अधिकार हमको चाहिए भाई, ये कर्तव्य वगैरह सब थर्ड क्लास बातें हैं, ये क्या होते हैं, अधिकार हमको हमारे चाहिए। दूसरे कौन होते हैं जज करने वाले, ये पति या बेटी या बेटा, ये सब ये सब जिम्मेदारियां हम हमारे लिए थोड़ी ना होती है। तो फिर एक सीन है जहाँ पर ये दिन भर कुछ ऐसा इधर उधर जितनी भी उनके पसंदीदा खाने की दुकान होती है ना, वहाँ पर घूम घूम कर ये ढेर सारा भर भर कर खाते हैं। फिर रात होने के बाद में जब उनकी ट्रिप पूरी हो जाती है दिल्ली में, तो उनका पेट गुड़गुड़ाने लगता है और वो आवाज़ भी उन्होंने दिखाई है गैस छोड़ने की या पेट में जो जो भी शौच जाने से पहले जो कुछ भी आवाज़ें आती है उस प्रकार की वो आवाज़ें वो सुनाई है उन्होंने वहाँ पर। वो सच में सुनकर डिस्गस्टेड फील कर रहा था मैं, इतनी बड़ी स्क्रीन पर ये हम क्या देख रहे हैं। तो वहाँ पर बेटी का फ़ोन आता है, मैसेज आता है कि माँ तुम अगर अभी बात नहीं करोगी, आओगे नहीं तो मैं बात नहीं करूँगी वगैरह वगैरह। तो Sukhee भी कहती कि अब तो मुझे नहीं यार, बेटी बुला रही, जाना ही होगा। पर उसकी जो बाकी तीन महिला मित्र हैं ना, वो उसको बताती है कि ये तुम अभी कमज़ोर पड़ रही हो, ना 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 ना, ये ये क्या होता है, सब छोड़ दो, दूसरों की केयर करना वगैरह ये सब फालतू की बातें हैं। तुम अभी अगर अपना स्टैंड नहीं लोगी ना तो कल को सोचो तुम्हारी बेटी का क्या होगा। अभी तुम स्टैंड नहीं लोगी तो कल को सोचो तुम्हारी बेटी भी अपने लिए स्टैंड नहीं दे पाए <laughs> ले पाएगी। इस प्रकार के आर्गुमेंट वो वहाँ पर देती है। वाह वाह। चलिए तो फिर वही फिर पेट गुड़गुड़ाना, शौच के समय जाने के समय वो अंदर बाथरूम में जाने के बाद भी वो शौच के आवाज़ उन्होंने दिखाई है, सुनाई है। ये आर्ट है भाई, वोक फिल्म इनको ख़राब थोड़ी ना हम कह सकते हैं। तो फिर ये सब कुछ उन्होंने दिखाया है और पति को वो छोड़ने का निर्णय लेती है। और इसके बाद में पति फिर आता है दिल्ली में, Sukhee का पति, माफ़ी मांगने के लिए। वो कह रहा है कि नहीं नहीं वापस आ जाओ, मैं माफ़ी मांगता हूँ, सब ठीक हो जाएगा, मैं अभी आगे से गलती नहीं। नहीं भाई, Sukhee को तो सुनना ही नहीं। बेटी बोले पति बोले, ये कौन होते हैं भाई, मेरे को तो अपना बस भरी हुई हूँ। और अभी जो पता नहीं क्या करना था, वो जो इनके फ्रेंड्स ही कहते हैं हवस की आग मिटाना या भरी हुई है या होगा कुछ कारण उस पति को छोड़ने का, वो निर्णय लेती है। और वहाँ पर वो क्या कहती है पता है पति से कि विक्रम वो है जो तुम थे गुरु। मतलब गुरु कॉलेज में बड़ा प्रेम करता था Sukhee से, इस कारण से उसने गुरु से विवाह किया था। और अभी जब वो अपने पति को, गुरु को छोड़ रही है तो उसे क्या कहती है कि विक्रम ने मुझे प्रपोज किया है और विक्रम वो है जो तुम थे गुरु कॉलेज में। और क्योंकि वो गुरु अपनी Sukhee को घुट घुट कर मरने नहीं देता, तो तुम जो कॉलेज में थे ना, तुम मरा मरा बड़ी मेरी केयर करते थे और विक्रम अभी मेरी वैसी केयर कर रहा है, तुम वैसे नहीं रहे अभी कॉलेज में जैसे थे। वाह वाह, सबसे पहले तो सभी मित्र तालियां बजाइए यार, वाह भाई। चलो विक्रम से तुम, अब विक्रम में तुम्हें अपनी सेक्सुअल फैंटेसीज पूरी होते हुए दिख रही है, सेक्सुअल फैंटेसीज हो या जो भी तुम्हारी फैंटेसीज हो, विक्रम अभी तुमको बड़ा अच्छा लग रहा है। और तुम्हारा पति जो तुम्हारी केयर कर रहा है, अपना जो कुछ भी वो बाहर कर रहा है, मेहनत कर रहा है, नाक रगड़ रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, गालियां खा रहा है, जो कुछ भी वो कर रहा है परिवार के लिए, परेशान है, फ्रस्ट्रेट है वो, तो वो तुमको अभी अच्छा नहीं लग रहा। उसके साथ खड़ा होना तुम्हारा कर्तव्य नहीं लग रहा अभी तुम्हें। हाँ, फेमिनिस्ट हो ना, कैसे साथ खड़े रहेंगे, पति के कंधे के कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होना परिवार के लिए, ये तो फेमिनिस्टों के दिमाग में आता ही नहीं। पति के जीवन में प्रॉब्लम है तो हमें उसको लात मार करके भरे हुए हैं खाली होना है। हाँ, भरे हुए हैं, पति की मेहनत है, वो तो कुत्ते होते हैं, उनको तो मेहनत करना वो तो हो, वो तो होना ही चाहिए भाई। और फिर जस्टिफिकेशन के लिए ऐसा कुछ बोल देंगे, बर्थडे याद नहीं रहता, एनिवर्सरी याद नहीं रहती, या किसी दिन वो इतना नाक रगड़ रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, परेशान हो गया है, इतनी दिन की मेहनत पत्नी बिगाड़ भी दे आ, कुछ ट्रिपल बी फॉर्मूला बताकर कहीं पर, तो भी गुस्सा नहीं हो सकते भाई। गुस्सा, ये इमोशंस होने ही नहीं चाहिए। पुरुषों में इमोशंस कैसे हो सकते हैं भाई? वाह वाह, मतलब विवाह में नोक झोंक होना या एक दूसरे पर कभी गुस्सा होना, एक दूसरे को मनाना, ये ये सब क्या होता है? हमको तो लात मार करके कुत्ते को लात, पति रूपी कुत्ते को लात मार के भाग जाना है, उसके कष्टों में उसके साथ खड़ा रहना, ये तो फालतू बात है भाई। दुनिया की सबसे घटिया बात तो यही है। क्या होता है कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े होना?
प्रॉब्लम आते आए तो लात मार के भाग जाना, यही तो भाई सशक्तिकरण होगा शायद, पता नहीं, हम तो तुच्छ बुद्धि मनुष्य, हमको थोड़ी ना पता होगा। तो वो कहती कि विक्रम वो है जो तुम थे गुरु। अच्छा चलो विक्रम के साथ भी चलो तुम्हारी फैंटेसीज तुम्हारी पूरी होते हुए दिख रही है, कर लिया विक्रम के साथ अभी दूसरी शादी, बेटी को लात मार दी, पति को लात मार दी, चलो हो गया सब कुछ, कर ली विक्रम। फिर क्या विक्रम के जीवन में प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे? वो कभी फ्रस्ट्रेट नहीं होगा, वो कभी परेशान, भय, शोक, चिंता में नहीं जाएगा, उसके जॉब में, उसके बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। परिस्थितियों से भागकर तुम खुश होना चाहते हो तो भाई तुमसे बड़ा महामूर्ख दूसरा दुनिया में कोई है नहीं। चलो मैं ये नहीं कहता कि किसी को विवाह, जिसको भाई तलाक लेना, जो करना है करो यार अपनी लाइफ में, पर यहां पर जो जस्टिफिकेशंस दी मैं उसकी बात कर रहा हूं। मतलब क्या तुम, तुम्हारी फैंटेसीज अभी तुम्हें दूसरे किसी में दिख रही है, क्या वो कभी फ्रस्ट्रेट नहीं होगा? उसके जॉब में, उसके बिजनेस में कभी प्रॉब्लम नहीं आएंगे? तुम दोनों के बीच में कभी नोकझोंक नहीं होगी क्या? कितने दिन तक अपनी फैंटेसीज पूरे करोगे उससे, कितने दिनों तक? चलो भरे पड़े हैं, भरे पड़े हैं तो कब तक खाली होगे फिर? क्या भरे पड़े हो, क्या खाली करना है? वाह। पर यहां पर इसके मेकर्स की, Sukhee के मेकर्स की चालाकी देखिए। इसके बाद में उन्होंने Sukhee को फिर से अपने पति के पास वापस जाते हुए दिखाया है, क्योंकि अभी मैंने जो आप बातें आपको बोली ना, उन्हीं विचारों के साथ दर्शक बाहर आते कि यार इसने अपने पति को छोड़कर सही नहीं किया, यार क्या मतलब बर्थडे एनिवर्सरी याद नहीं रहती ये बोलकर तुम छोड़ दोगे, या पति के जीवन में प्रॉब्लम्स है ये बोलकर तुम उसे छोड़ दोगे, ये थोड़ी ना, मतलब ऐसा सोचकर ही दर्शक बाहर आते ना। इस कारण से इसके मेकर्स की चालाकी देखिए, जो उन्हें बोलना था, जिस लाइफस्टाइल को प्रमोट करना था वो उन्होंने कर दिया, उन बातों को जस्टिफाई भी कर दिया कि भाई पति परेशानी में है, उसको बर्थडे और एनिवर्सरी याद नहीं रहती, ये बोलकर उसको लात मार दो, पति प्रॉब्लम में है उसको लात मार दो, फिर जस्टिफिकेशन के लिए बोल दो कि भाई बर्थडे एनिवर्सरी याद नहीं रहती उसको, ये उन्होंने जस्टिफिकेशन दे दिया है। पर बाद में फिर से दर्शक उस विचार के साथ डिस्गस्टेड फील कर और बाहर ना आए, इसलिए उन्होंने Sukhee को वापस अपने पति के पास जाते हुए दिखाया है। वाह वाह, कितने बुद्धिमान है इसके मेकर्स। इसलिए मैंने कहा ना, मेरे मन में वीरे दी वेडिंग और Four More Shots Please के मेकर्स के लिए सम्मान बढ़ गया सच में, क्योंकि वो जिसको जिस चीज़ को प्रमोट करना चाहते कम से कम छाती ठोक कर प्रमोट कर रहे हैं, मुखौटा नहीं ओढ़ रहे। और चलो Sukhee को वापस जाने के लिए उन्होंने ये दिखाया कि भाई उसका जो पति है उसने धन्नो को बेच दिया था Sukhee की। धन्नो मतलब एक बुलेट बाइक थी Sukhee की, वो कॉलेज में वो चलाते थे, मज़े करते थे। तो प्रॉब्लम आने के बाद में पति ने Sukhee धन्नो को बेच दिया था। ये कैसे हो सकता है भाई, पति के प्रॉब्लम में पति सॉल्व करे? हाँ, वो दरिंदा कुत्ता पति नाक रगड़े, घिसे, गिड़गिड़ाए, दूसरों के जो भी उसको करना है वो करे भाई, उस दरिंदे कुत्ते पति की वो प्रॉब्लम है ना। पति पत्नी को साथ होकर चलो घर में कुछ प्रॉब्लम आ गई, किसी चीज़ को बेच दिया, ये ये हिम्मत कैसे हो गई भाई पति की? तो फिर पति बाद में फिर वो Sukhee को उसकी वो धन्नो जो भी बाइक है वो ला करके दे देता है।
प्रॉब्लम है, धंधा नहीं चल रहा, नौकरी में प्रॉब्लम है, वो वो दरिंदे कुत्ते पति का प्रॉब्लम है। धन्नो अभी के अभी वापस चाहिए, बुलेट, हाँ एकदम तीन साढ़े तीन लाख की बाइक ऐसे घर के सामने चाहिए। और पति लेटर लिख करके देता है कि ये लो बाइक और गोविंदा की तरह मस्त से रस्तों पर घूमो, हाँ। और उसके बाद में फिर Sukhee खुशी हो जाती है, वाह, और Sukhee फिर वापस आ जाती है अपने पति के पास में, वाह। बहुत मतलब एक्सेप्शनल भाई, एक्सेप्शनल, इतनी बुद्धि, इतन, आ हा हा हा, वाह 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 <laughs> भाई, मतलब इतना अंदर से ऐसा इतना खुशी हो रही है मुझे इस फिल्म की कहानी सुनकर देखकर, वाह वाह, सच में वाह। मैं Sukhee को दूंगा zero out of ten stars. मतलब मैं इतना खुश हूँ कि ज़ीरो ही मुझे सब अच्छा लग रहा है, zero out of ten stars. Parental guidance की क्या बात करूँ, आप देख लीजिए, कोई ऐसी सेक्स न्यूडिटी वगैरह वायलेंस वगैरह तो है नहीं, पर अब, अब देख लीजिए अपने बच्चों को साथ देखने जैसी है नहीं, कहानी क्या है वो तो मैंने हमने चर्चा कर ही ली है। बाकी जो बातें मैंने बताई उस पर आपके विचार क्या है, आ, कुछ बातें मेरी अगर किसी को गलत लगी हो तो भाई ठीक है, क्षमा कर देना, तुच्छ बुद्धि मनुष्य है हम। बाकी आपके विचार क्या है मुझे बता देना नीचे कमेंट में। जय श्री राम, वंदे मातरम।